नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे CTET का जो हाल ही में पेपर हुआ है उस पेपर का 8 दिसंबर का लेवल फर्स्ट का पेपर कंप्लीट हो गया है। तो लेवल फर्स्ट की आंसर की हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे, कंप्लीट आंसर की देखेंगे। तो वीडियो का शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक से शेयर कर दें जिससे यह आंसर की सभी तक पहुँच पहुँच पाए। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी आप पहले जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे जो आंसर की आएगी वह कंप्लीट आंसर की आपको उपलब्ध हो सके। तो इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे जो मैथमेटिक्स का पार्ट है उस पार्ट की आंसर की डिस्कस करेंगे। उसके बाद में अगले में साइकोलॉजी का पार्ट करेंगे और उसके बाद में जो एनवायरनमेंट का पार्ट है वो उसी अगले वीडियो में हम करेंगे। तो हमारे पास दोस्तों जो पेपर है वह ओ कोड का पेपर है। यदि आपके पास भी लेवल फर्स्ट का आपने एग्जाम दिया है और ओ कोड का पेपर आपके पास है तो आप आंसर मिला लीजिए। यदि आपने पेपर नहीं भी दिया है तो ये क्वेश्चन आपको आराम से इसको देख सकते हैं जिससे आपको आसानी होगी। तो हम चर्चा करेंगे जो मैथमेटिक्स का पार्ट सेकंड है क्वेश्चन नंबर इकतीस से साठ तक। तो ओ कोड का पेपर चर्चा कर रहे हैं, अन्य किसी कोड का पेपर आपके पास है तो दोस्तों आप उसमें मैच कर लेना। तो शुरू करते हैं दोस्तों, आज का जो अपना क्वेश्चन है मैथमेटिक्स का पहला जो क्वेश्चन आया था ये है इकतीस नंबर का क्वेश्चन है। तो ये क्या है दोस्तों क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे संरचनात्मक गणितीय कक्षा कक्ष का लक्षण नहीं माना जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मैं डायरेक्ट आपको आंसर बताऊंगा जिससे आप आंसर मिला पाएँ और आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, अधिक समय हम नहीं लेंगे। तो इसका राइट आंसर जो होगा वह दोस्तों होगा एक नंबर, यानी प्राथमिक स्तर पर आकलन के लिए विषय प्रकार की परीक्षा का उपयोग किया जाता है। ये आंसर की दोस्तों जो मैथमेटिक्स के विशेषज्ञ हैं उनसे तैयार की की गई है, उनके द्वारा तैयार की गई है। तो आप इसमें बिल्कुल भी संशय में ना रहें कि आंसर आंसर गलत होंगे, लगभग 99% यही क्वेश्चन आंसर सही होंगे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, प्राथमिक स्तर पर आकलन के लिए विषय प्रकार की परीक्षा का उपयोग किया गया है। अगला जो क्वेश्चन था वह था निम्नलिखित में से कौन से कथन की सहमति गणित के संरचनात्मक या रचनावादी दृष्टिकोण से की जा सकती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मान सदर्शन गणित का महत्वपूर्ण पहलू है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आपको इसकी आंसर की आपको पीडीएफ फाइल के रूप में चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है Telegram ग्रुप का, वहां पर जाकर आप जुड़ जाइए, जहां पर आपको इसकी पीडीएफ फाइल भी आपको मिल जाएगी। वीडियो देखते रहें कंप्लीट। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप बच्चों में त्रिविम समझ को विकसित करने के लिए अधिक उपयुक्त है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा बोतल के ऊपरी दृश्य को चित्रित करना, ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है गणित के अधिगम के संबंध में निम्नलिखित में से सही नहीं है। तो कौन सा सही नहीं है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें फिर उसका उत्तर दें। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा विद्यार्थियों की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि का गणित के निष्पादन पर असर होता है। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि यह गलत है और बाकी तीनों सही हैं, तो एक नंबर इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है निम्नलिखित शाब्दिक समस्या के प्रकार को पहचानिए। मेरे पास छह पेंसिल है, मनीष के पास मेरे से दो अधिक है, तो मनीष के पास कितनी पेंसिल है? तो ये कौन सी शाब्दिक समस्या है? तो ये जो शाब्दिक समस्या है दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तुलनात्मक जमा। तो तुलनात्मक जमा इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है हिंदू अरबी गणना प्रणाली के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो हिंदू अरबी जो गणना प्रणाली है उसके लिए कौन सा सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें आधार दो की प्रणाली का पालन किया जाता है। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राथमिक स्तर पर ज्यामिति के अध्यापन के लिए वांछनीय प्रक्रिया पहचानिए। तो ये सैंतीस नंबर का क्वेश्चन है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है, आप इसमें देख लेना। यदि आप इसमें दो नंबर और चार नंबर करके आए हैं तो आपका दोनों का सही हो सकता है। ये डिपेंड है बोर्ड पर कि बोर्ड इसका कौन सा आंसर सही मानता है। दोनों में आप करके आए हैं तो आपका कोई एक ही सही होगा। तो इसमें आप स्टार लगा लीजिए, उसको चेक कर लेना बाद में। और अगली वीडियो में यदि बात मेरे पास इसकी जानकारी पुख्ता जानकारी आती है तो आपको जरूर ही बता दूंगा। तो ये इसके राइट आंसर होंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह देखते हैं। तो अड़तीस नंबर का क्वेश्चन है निम्नलिखित में से क्या गणितीय तर्कणा का सूचक है? तो गणितीय तर्कणा का सूचक क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों गणितीय प्रक्रिया की तर्क संगतता देने की क्षमता। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। अगला जो क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है सुपर बाजार में सब्जियों की मूल्य सूची निम्नलिखित है। तो ये आप स्क्रीनशॉट ले लें, इसको आराम से देख लें। तो इसमें देख लें, उसके बाद में जो इसका राइट आंसर होता है वह डायरेक्ट बता देता हूँ। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, ये उनचालीस नंबर का क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा सत्यासी पॉइंट पाँच जीरो। ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तो चालीस नंबर का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन है मैं एक दो अंकों की संख्या हूँ, दहाई के स्थान पर अंक और इकाई के स्थान पर क्रमिक अभाज्य संख्याएं हैं, अंकों का योग तीन और चार का गुणज है। तो इसमें से संख्या जो होगी वह क्या होगी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो होगा वह होगा दोस्तों सत्तावन फिफ्टी सेवन। तो ये तीन नंबर इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है एक रेलवे स्टेशन पर कार पार्किंग की पार्किंग दर निम्न रूप से चित्रित की गई है। ये कार पार्किंग की जो दरें हैं वह आपको दिखाई गई हैं। नीचे लिखा गया है कि राजीव ने अपनी कार को सात एम पर पार्क किया जो उसे उसी दिन ही लेने वह चार तीस पी एम पर गया, तो उसे कितने रुपए का भुगतान करना होगा? तो उसे दोस्तों कितने रुपए का भुगतान करना होगा? तो इसका राइट आंसर जो है वह हो जाएगा एक सौ पचास रुपये। तो चार नंबर इसका राइट आंसर हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वह है बयालीस नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है आरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर निम्नलिखित में से कौन सी संख्या तृतीय स्थान पर होगी? तो कौन सी संख्या जो है वह तीसरे स्थान पर होगी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा सात पॉइंट जीरो सात, ये इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, एक पांच अंकों की संख्या में दहाई के स्थान का अंक आठ और इकाई के स्थान का अंक दहाई के स्थान के अंक का एक चौथाई और हजार के स्थान का अंक जीरो और सौवें स्थान का अंक इकाई के स्थान का दुगुना और दस हजारवें स्थान का अंक इकाई के स्थान का तिगुना है, तो वह संख्या क्या होगी? तो वह संख्या क्या होगी दोस्तों? तो वह जो संख्या होगी वह हो जाएगी साठ हजार चार सौ बयासी। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। यदि आप ये करके आए हैं तो ये आपका एकदम सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट तो देखते हैं वह है दोस्तों कि तीन ब्रांड ए, बी और सी के पेन क्रमशः दस, बारह और चौबीस पैकेटों में उपलब्ध हैं। यदि एक दुकानदार को तीनों प्रकार के पेन समान संख्या में खरीदने हैं तो उसके द्वारा खरीदने जाने वाले पैकेटों की जो न्यूनतम संख्या होगी वह क्या होगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये दो नंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ए बराबर बारह, बी बराबर दस और सी बराबर पाँच, ये इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन है, एक वर्ग की भुजा चार सेंटीमीटर है, इसे काटकर चार बराबर वर्गों में विभाजित किया गया है, तो प्रत्येक छोटे वर्ग का क्षेत्रफल है वह क्या होगा? तो प्रत्येक छोटे वर्ग का क्षेत्रफल दोस्तों हो जाएगा चार सेमी स्क्वायर। तो ये तीन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये इसका सही उत्तर हो गया। दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करते रहें, जिससे सभी तक ये वीडियो पहुंच पाए तथा सभी लोग आंसर की अपनी मिला सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयशा के पास केवल पाँच और दस रुपये के सिक्के हैं, यदि उसके पास सिक्कों की कुल संख्या पच्चीस और एक सौ साठ का धन है तो उसके पास पाँच और दस के सिक्कों की संख्या है वह कितनी होगी? तो वह कितनी होगी दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा क्रमशः अट्ठारह और सात इसका राइट आंसर हो गया। तो ये इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं है ये अपने को देखना है। तो डायरेक्ट इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सभी अभाज्य संख्याएं विषम संख्याएं होती हैं, ये इसका सही उत्तर हो गया। अगला प्रश्न जो है वह है, वह संख्या जो एक से दस तक सभी संख्याओं में विभाज्य होगी वह कौन सी होगी? तो वह संख्या का नाम बताइए दोस्तों। तो वह हो जाएगा पच्चीस सौ बीस, ये इसका राइट आंसर हो गया। अगला जो क्वेश्चन है वह देखते हैं, मान ज्ञात कीजिए। तो ये संख्या दी गई है सत्रह पॉइंट पाँच गुणा तीन माइनस इक्कीस प्लस सात माइनस थ्री गुणा बारह पॉइंट पाँच। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बारह, इसका राइट आंसर हो गया। तो ये इसका सही उत्तर हो गया। अगला है, एक बाग के वृक्षों में नीम के वृक्षों की संख्या एक छठवां भाग है और आधे वृक्ष अशोक के हैं और शेष जो है वह यूकेलिप्टस के हैं। यदि नीम के वृक्षों की संख्या पाँच है तो बाग में यूकेलिप्टस के कितने वृक्ष होंगे? तो ये कितने वृक्ष होंगे? तो इसका राइट आंसर देखते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये दोस्तों हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा दस हो जाएगा। तो बाग में यूकेलिप्टस के जो दो वृक्ष हैं वह हैं दस हैं, तो इसका राइट आंसर हुए दस ही हो गया। अगला जो क्वेश्चन है वह देखते हैं दोस्तों। एक रेलगाड़ी दिल्ली से उनतीस अगस्त 2019 को सोलह बजकर तीस मिनट मतलब चार बजकर तीस बजे प्रस्थान करती है और अपने गंतव्य पर इकतीस अगस्त को सुबह आठ बज के पैंतालीस मिनट पर पहुंचती है। तो इस यात्रा का जो कुल समय है वह कुल समय कितना होगा? तो कुल समय ज्ञात करना है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चालीस घंटे पंद्रह मिनट है, वह कुल समय हो गया। अगला जो क्वेश्चन है वह देखते हैं, निम्नलिखित में से किसमें लंबाइयों को घटते क्रम में व्यवस्थित किया गया है? तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, लंबाइयों के घटते क्रम में किसमें व्यवस्थित किया गया है तो वह देखना है। तो इसका राइट आंसर जो है वह हो जाएगा दोस्तों दो नंबर, यानी पिचासी सौ एम एम, अस्सी डी एम, आठ सी एम, आठ सौ सी एम, आठ एम एम और आठ एम, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। यदि आप ये करके आए हैं तो ये आपका एकदम करेक्ट आंसर है। आपके दोस्तों इन क्वेश्चनों में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। नेक्स्ट है, गणित के प्राथमिक पाठ्यक्रम में प्रतिचित्रण का परिचय देने का मुख्य प्रयोजन है। तो मुख्य प्रयोजन जो है वह क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा दोस्तों ए और डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी चार नंबर इसका सही उत्तर हो गया। जिसने ये ऑप्शन लगाया है वह एकदम सही आंसर हो गया। नेक्स्ट है, एक 180 सेमी लंबी तार को एक आयत के रूप दिया गया, यदि आयत की चौड़ाई 30 सेंटीमीटर है तो इसकी लंबाई क्या होगी? तो इसकी लंबाई ज्ञात करनी है अपने को, तो इसमें इसका राइट आंसर जो होगा वह हो जाएगा दोस्तों 60 सेंटीमीटर, ये 60 सेंटीमीटर इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, कक्षा सेकंड के छात्रों को 44 लिखने को कहा गया तो कुछ ने 404 लिखा, अध्यापक के रूप में आप इसको कैसे संबंधित करेंगे? तो अध्यापक के रूप में दोस्तों इसको संबंधित कैसे करेंगे? तो इसका राइट आंसर जो है वह क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर जो है वह हो जाएगा दोस्तों उन्हें मूर्त पदार्थ के विनिमय नियम समझाएंगे, ये इसका सही उत्तर हो गया। अगला जो क्वेश्चन है वह देखते हैं, एनसीएफ राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से विषय प्राथमिक विद्यालय में गणित पाठ्यक्रम का भाग नहीं है? तो कौन से में नहीं है? तो ये अनुपात इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, सूत्र का प्रयोग किए बिना अध्यापक निम्नलिखित में से किन साधनों शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग यह दर्शाने के लिए कर सकता है कि विभिन्न आयामों वाले दो आयतों का क्षेत्रफल समान हो सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा बी और डी, यानी ग्राफ पेपर और टाइल इसका राइट आंसर हो गया। अगला जो क्वेश्चन है वह दोस्तों है अट्ठावन नंबर का क्वेश्चन है, प्राथमिक कक्षाओं में बच्चों को गणित पढ़ाने के लिए बनाई जाने वाली पाठ्य योजना का निम्नलिखित में से कौन सा अति महत्वपूर्ण पहलू है? तो ये थोड़ा धुंधला दिखाई दे रहा है, तो आप टेंशन मत करें, इसको अपने जो पेपर है उसमें मिलाने कर लें। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वह है क्रियाकलापों को लिखना और इस संदर्भ में प्रश्न देना। नेक्स्ट है, निम्न में से गणित में उपलब्धि कम होने के कारण क्या हो सकता है? तो इसका राइट आंसर जो है वह क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गणित का स्वरूप, इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, यह समझाने के लिए कि एक बट्टा चार एक बट्टा तीन से छोटा है, निम्नलिखित में से कौन सी योजना सबसे अधिक उपयुक्त होगी? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह क्या हो जाएगा? डाइनिस ब्लॉक, यूजिंग डाइनिस ब्लॉक इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये इसका सही उत्तर ही हो गया, ये इसका राइट आंसर हो गया। तो वीडियो दोस्तों पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक इसे शेयर जरूर कर दें जिससे सभी तक ये वीडियो पहुंच पाए। धन्यवाद दोस्तों।